हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Abhishank. इस लेक्चर में हम दोस्तों 5M के बारे में पढ़ेंगे। 5M एक बहुत ही कॉमन टॉपिक है जिसके बारे में ज़्यादातर लोग जानते हैं जो कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और स्पेशली इंजीनियर्स हैं जो कि quality, production, procurement, vendor development, research and development या फिर डिज़ाइन जैसे डिपार्टमेंट से कनेक्टेड हैं। तो दोस्तों उन्हें 5M के बारे में पता होता है, पर उसकी प्रैक्टिकल इम्पोर्टेंस, उससे रिलेटेड प्रैक्टिकल एग्जांपल्स या फिर उसकी प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस लोग इतनी अच्छे से नहीं समझते हैं और वहाँ पर उसे वो प्रॉपरली नहीं अंडरस्टैंड कर पाते हैं और उसको इम्प्लीमेंट करने में फिर दिक्कत आती है दोस्तों। तो इस लेक्चर में दोस्तों मैं, मैंने जो है 5M को practically समझाया है और इसको बहुत ही ईजी बना के समझाया है दोस्तों। 5M यानी कि material, machine, method, mother nature and man. दोस्तों हमने Process पढ़ा था, तो Process के बारे में ये पढ़ा था, मेरा Process का video है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ दोस्तों। तो उसके बारे में हमने ये पढ़ा था कि Process एक तरह की एक्टिविटी होती है जो कि कुछ इनपुट लेती है और आउटपुट जनरेट करती है। इनपुट में हमारे दोस्तों 5M आ जाते हैं और आउटपुट हमारा प्रोडक्ट होता है। तो आउटपुट की हम बेस्ट क्वालिटी चाहते हैं Process से, तो बेस्ट क्वालिटी अगर हमें चाहिए आउटपुट की तो इनपुट भी बेस्ट क्वालिटी का होना चाहिए। तो और दोस्तों एक फीडबैक सिस्टम होता है जो कि इन Process Quality इंजीनियर्स या Process Quality प्रोडक्शन इंजीनियर्स हैं, Process प्रोडक्शन इंजीनियर्स हैं, वो एक फीडबैक सिस्टम का काम करते हैं, या फिर मेंटेनेंस इंजीनियर जो भी शॉप फ्लोर से संबंधित लोग हैं वो एक फीडबैक सिस्टम का काम करते हैं और इनपुट को फीडबैक देते हैं, Process को बेस्ट इनपुट को फीडबैक देते हैं और फर्दर इंप्रूवमेंट, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट करने के लिए। तो जब इनपुट और फर्दर इंप्रूव होता है दोस्तों तो आउटपुट की भी क्वालिटी इंप्रूव हो जाती है। तो दोस्तों इनपुट को इम्प्रूव करने का तरीका क्या है? अब इनपुट को इम्प्रूव या फिर इनपुट को बेस्ट क्वालिटी, इनपुट की बेस्ट क्वालिटी रखने का तरीका क्या है? उसका एक ही तरीका है दोस्तों कि उसको स्टैंडर्डाइज करें। स्टैंडर्डाइज करने का मतलब है दोस्तों उस हर एक इनपुट की स्पेसिफिकेशन को डिसाइड करें और उसके स्पेसिफिकेशन में ही उसे मेंटेन किया जाए। जैसे कि दोस्तों अब हम पहले Material को समझते हैं और हर एक इनपुट को कैसे स्टैंडर्डाइज करेंगे, हर एक इनपुट को देखेंगे, उसको कैसे स्टैंडर्डाइज करते हैं, वो कैसे इंपॉर्टेंट है वो जानेंगे। दोस्तों जो भी Material है, जैसे कि जो रॉ Material है जो हमारे फैक्ट्री में आता है तो हर एक Material की कुछ मैकेनिकल प्रॉपर्टी होती है, कुछ इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी होती है, कुछ थर्मल प्रॉपर्टी होती है, कुछ केमिकल प्रॉपर्टी होती है और उसके कुछ डायमेंशंस होते हैं। तो ये जो मैकेनिकल, केमिकल, थर्मल या फिर इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, ये इस Material के ग्रेड के हिसाब से हम इसकी स्पेसिफिकेशंस को एक्सट्रैक्ट करते हैं इसके स्टैंडर्ड से, और जो इसकी डायमेंशंस हैं उसकी ड्राइंग से एक्सट्रैक्ट करके हम इसकी चेक शीट प्रिपेयर करते हैं और उसके हिसाब से इसे रॉ Material को हम मॉनिटर करते हैं। और इस तरह से हम तभी एक्सेप्ट करते हैं रॉ Material को जब वो उस स्पेसिफिकेशंस में उसकी प्रॉपर्टीज़ और डायमेंशंस लाई करते हैं। तो ये बेसिक इनकमिंग Qualitycontrol का फंडा है। तो रॉ Material को हम इस तरह से स्टैंडर्डाइज करते हैं और इस तरह से ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। दूसरी आ जाती है Machine. दोस्तों, हर Machine को भी लोग इसे समझ नहीं पाते हैं ज़्यादातर कि Machine को हम कैसे स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों, Machine को स्टैंडर्डाइज करने का सबसे इम्पोर्टेंट तरीका है, सबसे ध्यान देने वाला तरीका यह है कि उससे जो वेरिएशन है उसको कंट्रोल किया जाए। तो हर Machine मिनिमम एक कुछ मिनिमम अमाउंट का वेरिएशन देती है, अगर उससे ज़्यादा वेरिएशन वो दे रही है तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है और फिर उसका मेंटेनेंस ज़रूरी हो जाता है। दोस्तों, Machine को जज करने के लिए Machine कैपेबिलिटी टेस्ट होता है जिसमें दो पैरामीटर कैलकुलेट होते हैं दोस्तों, C M and C M के। उनकी जो वैल्यू होती है 1.67 से ज़्यादा होनी चाहिए दोस्तों। अगर Machine कैपेबिलिटी टेस्ट में एक Machine पास हो रही है तो दोस्तों वो एक्सेप्टेबल है, वो स्टैंडर्डाइज्ड है। और दोस्तों फिर Machine की प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस और ब्रेकडाउन मेंटेनेंस प्रॉपरली होना चाहिए। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस यानी कि दोस्तों जो उसकी रेगुलर सर्विसिंग है वो, प्रिडिक्टिव यानी कि उसके बिहेवियर को जज करके अगर उसे कुछ मेंटेनेंस की नीड है तो वो करना, और ब्रेकडाउन जब वो ब्रेकडाउन हो जाए तब उसका ब्रेकडाउन मेंटेनेंस करना। कोशिश यही होनी चाहिए दोस्तों कि प्रिडिक्टिव एंड प्रिवेंटिव मेंटेनेंस को इतने अच्छे से करें कि ब्रेकडाउन मेंटेनेंस करने की हमें ज़रूरत ना पड़े। रेयर केस में ही ब्रेकडाउन मेंटेनेंस करना पड़े। अगर हम प्रिडिक्टिव और प्रिवेंटिव मेंटेनेंस को अच्छे से करते हैं दोस्तों तो ज़्यादातर Machine ब्रेकडाउन होने के चांसेस मिनिम-, मिनिमाइज हो जाते हैं दोस्तों। Method, तो दोस्तों अब कोई भी मैन्युफैक्चरिंग Process है उसका हमने Method डिसाइड किया कि उसको इस तरह से मैन्युफैक्चर करेंगे। और जैसे कि दोस्तों, जैसे कि क्रैंकशाफ्ट हम फोर्जिंग कर रहे हैं तो क्रैंकशाफ्ट हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, फोर्जिंग Process है, तो सबसे पहले उसके बिलेट को हम अपसेट करेंगे, फिर उसको इलोंगेट करेंगे, फिर उसको कैविटी में रख के, रख के उसको शेप देंगे। तो जो भी Method हमने डिसाइड किया, या फिर फोमिंग Process में हम मोल्ड में केमिकल डालेंगे और फिर उसको क्योर करेंगे, तो जो भी Method हमने डिसाइड किया है उसको प्रॉपरली वैलिडेट करा जाए।
कुछ पार्ट्स बना के, मान लीजिए 500 पार्ट्स बना के या 1000 पार्ट्स बना के, उसके हिसाब से देखा जाए कि कितना डिफेक्ट वो जनरेट कर रहा है। अगर वो कम डिफेक्ट कर, जनरेट कर रहा है दोस्तों, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर ज़्यादा जनरेट कर रहा है दोस्तों तो उस Method में इम्प्रूवमेंट चाहिए। तो एक प्रॉपर वैलिडेशन स्टडी के बाद ही Method को हम गो अहेड दे सकते हैं और फिर उसे स्टैंडर्डाइज मान सकते हैं। जब वो वैलिडेशन में पास हो जाता है Method तो उसे हम अपने मैन्युफैक्चरिंग प्रोसीजर में ऐड कर देंगे। कितना वैलिडेशन में कितना वो एक्सेप्टेबल होगा, ये हमारे खुद का क्राइटेरिया होता है, हमारा खुद का एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया होता है जो हम डिसाइड करते हैं। Mother Nature दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, लोगों को ज़्यादातर समझ नहीं आता कि Mother Nature को कैसे स्टैंडर्डाइज किया जाए। तो दोस्तों Mother Nature यानी कि हमारा इन्वायरमेंट, ये भी हमारे लिए, हमारे इनपुट पे बहुत इनपुट में आता है हमारे मैन्युफैक्चरिंग Process के। तो इसको स्टैंडर्डाइज करना यानी कि कैसे, ये एक सवाल उठता है। दोस्तों जो लक्स वैल्यू है वो हमारे लाइट की जो लक्स वैल्यू है वो हमारे इंस्पेक्शन Process में इम्पैक्ट डालती है और वो भी हमारे Process वेरिएशन में ऐड हो जाता है। जो हमारा जो इन्वायरमेंट है, अगर उसकी ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो रही है और हम एक शीट मेटल Process में काम कर रहे हैं जिसमें हम माइल्ड स्टील के प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो अगर मॉइस्चर कंटेंट एयर का बढ़ जाएगा तो दोस्तों हो सकता है कि रस्टिंग हो जाए, तो हमें ह्यूमिडिटी कंट्रोलर यूज़ करना चाहिए उस केसेस में, उस केस में। मान लीजिए कि हम केमिकल Process में काम कर रहे हैं और केमिकल को यूज़ करके कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो केमिकल का टेम्परेचर अगर ज़्यादा हो जाता है तो वो भी इम्पैक्ट डालेगा हमारी प्रोडक्ट क्वालिटी पे। तो हमें उसके उसके टेम्परेचर को प्रॉपरली चेक करना चाहिए बिफोर उसको हम अपने Process में यूज़ करें। और अगर वो नहीं, वो ज़्यादा है कम नहीं है, तो उसको फिर केमिकल को थोड़ा कूल करके फिर यूज़ किया जाए, उसके टेम्परेचर को मेंटेन करके किया जाए। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। अच्छा, केमिकल के टेम्परेचर को चेक करने के लिए हम लेज़र गन यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह की जो तरीके होते हैं, इस तरह से हम अपने इन्वायरमेंट के टेम्परेचर को, इन्वायरमेंट को स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं, इन्वायरमेंट को स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं। वो हमारे Process पे डिपेंड करता है कि इन्वायरमेंट किन टर्म्स में हमारे Process पे इम्पैक्ट डाल रहा है, जो कि मैंने एग्जांपल में समझाया। केमिकल Process में टेम्परेचर से इम्पैक्ट डालता है, शीट मेटल Process में ह्यूमिडिटी से इम्पैक्ट डालता है, मेजरमेंट Process में लक्स वैल्यू इम्पैक्ट डालती है। तो हर जगह एक अलग पैरामीटर होता है जिसको हमें चेक करना होता है, उसकी स्पेसिफिकेशन हम डिसाइड करेंगे, उससे हम अपने इन्वायरमेंट को स्टैंडर्डाइज करते हैं।
Man, अब दोस्तों मैन को कैसे स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, क्योंकि आजकल इटरेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है कंपनीज़ में और कई सारी कंपनी मैन पावर को कॉन्ट्रेक्चुअल पे रखने की सोचती हैं और रखती भी हैं। तो एक मैन को स्टैंडर्डाइज करना एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। तो कंपनियाँ जो पॉलिसीज़ लाती हैं अपने ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए, मैन पावर के लिए, वो बहुत मायने रखती है दोस्तों। जैसे दीपावली पे या फिर फेस्टिवल पे गिफ्ट देना, एप्रिसिएशंस देना अपनी मैन पावर को, इंसेंटिव देना, उनको एकोमोडेशंस देना, फूडिंग देना दोस्तों, उनको एक हेल्दी वर्किंग इन्वायरमेंट देना और उनको मोटिवेशन देना, उनको ट्रेनिंग्स देना, उनको डिफरेंट सर्टिफिकेशंस कराना। तो ये हम मैन पावर को स्टैंडर्डाइज करने में बहुत हेल्पफुल होते हैं ये तरीका, और इसी तरह से हम अपने मैन पावर को स्टैंडर्डाइज कर सकते हैं दोस्तों। तो मैन पावर को जितना हम मोटिवेट रखेंगे उतना वो उस ऑर्गेनाइजेशंस के ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा रहना चाहेगा और मैन पावर जुड़ी रहना चाहेगी उस ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, और उससे ही स्टैंडर्डाइज हो सकती है मैन पावर। तो दोस्तों क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम्स में भी यही पढ़ाया जाता है कि जो नीड्स एंड एक्सपेक्टेशन होती है इंटरेस्टेड पार्टी की, उन्हें ध्यान दिया जाए। तो इस केस में नीड्स एंड एक्सपेक्टेशन है मैन पावर की, उसके बेनि मतलब उसके कुछ नीड्स और एक्सपेक्टेशन होती हैं, उसको ध्यान देना पड़ता है ऑर्गेनाइजेशन को, उसके लिए डिफरेंट पॉलिसीज़ लानी पड़ती हैं, उस तरह से मैन पावर को जो है ऑर्गेनाइजेशन स्टैंडर्डाइज करती है। तो I hope दोस्तों आपने 5M समझ लिया होगा दोस्तों, और I hope मेरा ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। Abhishank नाम याद रखिएगा दोस्तों, और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें दोस्तों। ये बहुत मोटिवेशन मिलता है इससे हमें, मुझे, और, और भी बेटर वीडियोस लाने का मन करता है। Thank you.